तो मलयालम की दोस्तों आने वाली तीन मूवीज यानी कि इसी 11 अप्रैल को दो दिन के बाद में आने वाली हैं। एक मूवी तो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे ट्रेंडिंग पे चल रही है जिसका नाम है फहद फाजिल स्टारर aavesham. दूसरी मूवी है भाई Jai Ganesh, जो एक व्हील चेयर पे एक बंदा है, उसका नाम ठीक से पता नहीं है, फॉलो नहीं कर रहा हूँ, हो सकता है आगे जाके मूवी देखूँ और यहाँ पे फॉलो करूँ, वैसे कोशिश पूरी है कि भाई मूवी ज़रूर देखूँगा। तीसरी मूवी है varshangalkku shesham। ये दोस्तों तीनों ही मूवीज़ अपने आप में एक काफ़ी बड़ा प्रोग्राम हिट कर रही हैं और इन तीनों में सबसे ज़्यादा जो नंबर वन पे चल रही है यानी कि ट्रेंडिंग पे varshangalkku shesham एंड फहद फाजिल की मूवी aavesham. अब देखा जाए सबसे पहले मैं aavesham की बात करूं तो aavesham movie दोस्तों कोई छोटी मोटी मूवी नहीं होने वाली है, क्योंकि उसमें स्टारर फहद फाजिल है, मूवी खुद ही यहाँ पे प्रोड्यूस भी की है एंड यहाँ पे खुद मेन लीड में भी वो काम कर रहे हैं। कहानी दोस्तों ऐसी है कि यहाँ पे कुछ दोस्त होते हैं, दो या तीन, वो एक्चुअली में आते हैं बेंगलुरु, बेंगलुरु में पढ़ने आते हैं और उनका जो झगड़ा होता है वो किसी से हो जाता है। अब वो यहाँ पे अपने आप को बचाव के लिए किसी का सहारा लेते हैं। अब उनका जो एक पाला होता है वो I think so मुझे लगता है कि फहद फाजिल से पड़ता है और वो अब इनको बचाएंगे या फिर वो दोनों तीनों खुद और भी बड़ी मुश्किल में पड़ जाएंगे, इसके बारे में मूवी देखनी पड़ेगी। एंड यहाँ पे फहद फाजिल का मैं एक भाई यहाँ पे जिस तरीके का काम उनके अंदर से निकल रहा है और जो हमें देखने को मिल रहा है टीजर में, इवन गाने में, गाना काफ़ी ज़्यादा बड़ा हिट हुआ है इल्यूमिनाती, एंड यहाँ पे अलग अलग तरीके के पोस्टर्स जो मेकर्स aavesham से निकाल के दे रहे हैं वो तारीफ के काबिल है। फिलहाल देखा जाए अभी अभी पुष्पा टू का यहाँ पे टीजर आया है फहद फाजिल एंड फहद फाजिल का यहाँ पे दोस्तों प्रमोशन चल रहा है aavesham का और काफ़ी ह्यूज लेवल पे चल रहा है, काफ़ी बड़े लेवल पे चल रहा है। मूवी की एडवांस बुकिंग दोस्तों एक करोड़ के ऑलमोस्ट आसपास पहुंच चुकी है। हालांकि सत्तर लाख तो मैं आपको अपडेट दे रहा हूँ, इस टाइम पे गूगल सत्तर लाख बता रहा है, लेकिन ये जो अपडेटेड एडवांस बुकिंग है ये है आफ्टरनून की। अभी तक पहुँचते पहुँचते ऑलमोस्ट एक करोड़ के आसपास ये मूवी पहुंच चुकी होगी। अब बात करते हैं वर्षा varshangalkku shesham की। देखो भाई ये कहानी है दो दोस्तों की जो कि एक एक्चुअली में बनना चाहते हैं हीरो, और ये मूवी है पिछले यानी कि पुराने ज़माने की, सत्तर अस्सी ज़माने के दशक की, और ये दोनों बनना चाहते हैं हीरो यानी कि हिंदी सिनेमा में काम करना चाहते हैं। अब इस हिंदी सिनेमा में काम करने के लिए कितनी ज़्यादा यहाँ पे जद्दोजहद हुई, थोड़ी सी इमोशनल लेवल पे स्टोरी है, थोड़ा सा पारिवारिक मूवी है कि परिवार में कितनी परेशानियाँ आई, क्या हुआ, कैसे हुआ, और वहाँ पे पहुँच भी जाते हैं, काम भी स्टार्ट कर देते हैं और कहीं ना कहीं खुशियाँ भी यहाँ पे दिखनी शुरू हो जाती हैं। लेकिन एक्चुअली में बाद में होता क्या है वो चीज़ देखने लायक होगी। मैं बता रहा हूँ थोड़ी सी यहाँ पे फैमिली ड्रामा होने वाली है और यहाँ पे जिस तरीके की मूवीज़ हमने देखी है फैमिली वाइज, ये थोड़ा सा इस तरीके का यहाँ पे होने वाला है, लेकिन थोड़ा सा अलग कॉन्टेंट होगा। और मुझे यकीन है पूरा कि भाई malayalam movie है, कुछ यहाँ पे स्ट्रेंज एंड कुछ न्यू देखने को ज़रूर मिलेगा। बात करता हूँ Jai Ganesh तीसरी मूवी। बंदा व्हील चेयर पे यहाँ पे बैठा हुआ है, पूरी मूवी शूट कर ली व्हील चेयर पे। व्हील चेयर दोस्तों कुछ अलग ही लेवल कर रही है, कभी वो बाइक बन जाए, कभी स्कूटर बन जाए, कभी वो एक्चुअली में व्हील चेयर ही बन जाए। बंदा कर क्या रहा है एक्चुअली में, है क्या वो और क्या करना चाह रहा है, क्या था वो, रेसलर था क्या था, किस तरीके से यहाँ पे जो है इस फाइट को लड़ेगा वो, ये दोस्तों देखना काफी यहाँ पे दिलचस्प होगा, क्योंकि यहाँ पे कंफ्यूजन बना हुआ है कि व्हील चेयर पे बैठ के वो सारी सारे काम कर रहा है, वो सारे काम कर रहा है। और ये चीज दोस्तों मैं इंडियन सिनेमा में I think शायद पहली बार देख रहा हूँ। एक मैंने और मूवी देखी थी, कौन सी थी वो, बच्चन साहब की वजीर, बच्चन साहब की वजीर थी, लेकिन एक्चुअली में पता लगता है कि वो जो विलन थे वो खुद ही थे, जो फरहान अख्तर होते हैं। तो यहाँ पे वो वाला फैशन मुझे लग नहीं रहा है, लेकिन जो भी है देखो एक इंटरेस्टिंग चीज सामने आ रही है। एंड बात करें वर्षा शेषम, वर्षा गोलू शेषम की, इसकी एडवांस बुकिंग दोस्तों नंबर्स निकल के नहीं आ रहे, लेकिन फिर भी यहाँ पे कुछ आइडिया, कुछ एनालाइज बुक माई शो से निकला एंड वो मैं आपको यहाँ पे बताता चलूँ। देखो भाई यहाँ पे aavesham एंड वर्षा गोलू शेषम, इन दोनों का ही एक अलग लेवल चल रहा है, यानी कि समझ के चलो ये इन दोनों का एक बड़ा यहाँ पे एक होने वाला है तगड़ा क्लैश इन दोनों का, क्योंकि इन दोनों ही मूवीज को ज़्यादा यहाँ पे एक रेस्पॉन्स दे रही है पब्लिक, दोनों के ही यहाँ पे ज़बरदस्त तरीके से प्रमोशन चल रहे हैं। मेकर्स यहाँ पे प्रमोशन डेली बाय डेली कुछ ना कुछ यहाँ पे देखने को जरूर मिल रहा है, मेकर्स कुछ ना कुछ यहाँ पे कर ही रहे हैं। फिलहाल आप अपने बारे में नीचे कमेंट में जरूर बताएं कि आप इन तीनों ही मूवीज में से किस किस मूवी को सपोर्ट कर रहे हैं। और हाँ, जाने से पहले मैं आपको एक और बात बता दूं, ममूटी साहब की एक मूवी आ रही है भाई, जो कि काफ़ी दोस्तों मच अवेटेड मूवी है ममूटी साहब की, जिसका नाम है टर्बो। और इनकी मूवीज़ भाई जो भी होती हैं देखने लायक होती हैं, इनकी मूवी में दम होता है एंड ज़बरदस्त। दोस्तों अभी एक मूवी मैंने देखी इनकी जो कि मेरे ख्याल से ज्योतिका मैडम के साथ थी, उसका नाम मेरे ध्यान से निकल रहा है यार, क्या नाम था, नाम मेरे ध्यान से निकल रहा, कसम से मैंने मूवी देखी है। दोनों हस्बैंड वाइफ होते हैं लेकिन दोनों तलाक लेना चाहते हैं, नाम मेरे ध्यान से निकल रहा है। इससे पहले देखी ब्रह्मयुगन, भाई उसके तो बारे में क्या ही कहने हैं। एंड यहाँ पे aadujeevitham, भाई aadujeevitham यहाँ पे दोस्तों क्या ही कहने हैं, aadujeevitham के बारे में तो जितनी तारीफ की जाए भाई उतनी ही कम होगी, उतनी ही कम होगी, क्योंकि मूवी अभी ऑलरेडी लगी हुई है केरला में, यहाँ पे दमदार परफॉर्मेंस दी है। फिर manjummel boys आई हुई है अभी तेलुगु में, उसने भी यहाँ पे कमाल का यहाँ पे रेस्पॉन्स दे दिया है। और बाकी यह है कि मलयालम सिनेमा काफ़ी ऊपर जा रहा है और देखते हैं आगे क्या होता है। बताओ नीचे कमेंट में कि आप इसमें से किस मूवी का वेट कर रहे हैं। तो अभी तक के लिए इतना, मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching.